जहिंद साथियो, साथियो, हम लोग chemistry पढ़ रहे थे और chemistry में साथियो chapter 12 चल रहा था, जो chapter का नाम था साथियो, धातुय और उनके योगी, ठीक है, साथियो आपको बताये थे, कि इसमें करीब से करीब साले 3 सवारा है, और आपको part by divide करके total जो सवाल है, provide करेंगे, तो आग साथियो, total सवाल complete हो जाएगा, ठीक है, इसलिए आप वीडियो में अंतक बनी रहेगा, और दोस्तों को भी share कीजिए, वीडियो इसकी पना कीजिएगा, ठीक है, बढ़ते हैं, जितना भी सवाल साथियो, कल हो चुका था, उससे आगे सवाल की और बढ़ेंगे, ठीक है, ब हात में ही पिघल जाता, ऐसा कौन सा धातु है, जो साथियो हात में भी पिघल जाता है, अप्शन A है, sodium, B है, gallium, C है, potassium, D है, magnesium, कौन सा धातु है साथियो, वह जो धातु है मेरा वो, gallium जो है, हात में भी पिघल जाता है, ठीक है, बी जो है मेरा वो correct answer हो जाएगा, आगे नेक्स्ट सवाल नेक्स्ट है नीवन में कौन सी धातु अर्दचालक की भाती ट्रांजेस्टर में भी परियुक्त होता है अर्दचालक के भाती किसमें परियुक्त किया जाता है ऐसा कौन सा धातु है तो जर्मेनियम है कौन सा है जर्मेनियम जो है वो अर्दचालक की भाती ट्रांजेस्टर में भी परियुक्त क्या जाता है साथी हो BPSC तो यह एक का पूछा गया सवाल है आगे बढ़ते है next सवाल क्यों है देखे next सवाल है नाभक्य रेक्टरों में neutron नियंत्रक के रूप में क्या परियोग किया जाता है neutron नियंत्रक के रूप में क्या परियोग किया जाता है साथियो तो उसमें जो परियोग किया जाता है kdm और boron किया जाता है c मेरा correct answer हो जाएगा आगे देखे नेक्स्ट नेक्स्ट है निमलिखित में कौन सा तत्तु इस्टील में संरक्षन परति रोध उतपन करता है कौन करता है शाथियो तो वह करता है मैरा निकेल सी मेरा कर्केक्ट आंसर हो जाएगा आगे नेक्स्ट है निमलखित में कौन सी धातु सबसे अधिक मुलायम होती है सबसे मुलायम जो धातु होता है साथी हो कौन सा होता है वह है मेरा सोना सबसे मुलायम होता है सी मेरा क्रेक्टर आंसर हो जाएगा ठीक है साथियो यह उनेस में SSC का पूछा गया सवाल है आगे देखे नेक्स्ट सवाल नेक्स्ट है प्रकिर्ती में स्वतंतर अवस्था में भी पाया जाता है कौन सा धातु पाया जाता है तो साथियो वद जहतु है मेरा इन में से सभी है सोना भी पाया जाता है चान्दी भी पाया जाता है और तामभा भी पाया जाता है दो D नमर जो है साथियो मेरा correct answer हो जाएगा आगे देखिए next सवाल नेक्स्ट है निमलिखित में से किस रेडियो धर्मी तत्त की कीर्णों का कैंसर का उपचार में परियोग किया जाता है साथियो तो मेरा कोबाल्ट हो जाएगा D correct answer देखिए आगे next सवाल नेक्स्ट है साथियो धबा रहित लोहा बनाने में लोहे के साथ परियुक्त होने वाली महतपूर्ण जो धातू है कौन सी धातू है तो साथियो वह मेरा धातू है क्रोमियम कौन से धातू है क्रोमियम B मेरा correct answer हो जाएगा आगे next है नाविक्या रियक्टर में इंधं का काम करता है नाविक्या रियक्टर में इंधन का काम कौन करता है साथियो तो uranium करता है वी मेरा correct answer हो जाएगा कौन करता है यिरमियम आगे देखिए next सवाल नेक्स्ट है नाविक्या उर्जा प्राप्त करने के लिए किस तत्तु का परियोग किया जाता है किस तत्तु का परियोग किया जाता है तो उरेनियम का परियोग किया जाता है नाविक्या उर्जा प्राप्त करने के लिए आगे देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट है निमलिकीत में सबसे भारी धातू है सबसे भारी धातू का नाम है युरेनियम क्या नाम है युरेनियम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल क्यों देखें नेक्स्ट है येलो केक नाम किस वस्तू की सीमा पर तसकरी की जाती है साथिव सवाल है कि ये लोग के एक नामक जिस वस्टू की सीमा पार तसकरी में की जाती है उस वस्टू का नाम क्या है साथिव उस वस्टू का नाम है uranium oxide क्या है uranium oxide बी मेरा correct answer हो जाएगा आगे देखी next सवाल नेच्स्ट है monogyide monogyide बालू में निवन में से कौन सा खनीज पाया जाता है, मोनोजायट साथियो बालू में निवन में से कौन सा खनीज पाया जाता है, साथियो उसमें जो खनीज पाया जाता है, वो रता है थियोरियम, कौन रता है थोरियम, सी मेरा करेक्टर आंसर हो जाएगा, देखिया आगे नेक्स्ट, आगे next सवाल है साथियो कि नागा साखी पर सयुक्त राज अमेरिका दोरा गिराये गए परमानु बम में किसका परियोग किया गया था किसका परियोग किया गया था साथियो उसमें परियोग प्लोटो नियम का किया गया था जो नगास आकी अमिरका दुआरा गिरा गए परमानु बंभ था उसमें प्लोटो नियम का प्रियों किया गए तर ठीक है देखिए आगे next सवाल आगे next है साथिओं वह वेग्यानिक जिसने Radio जिसने रेडियम की खोज की, वह वेग्यानिक कौन से है साथी हो, जिसने रेडियम का खोज किया है साथी हो, मैडम क्यूरी ने किसने किया है, मैडम क्यूरी ने रेडियम का खोज किया है, ठीक है साथी हो, आगे देखे नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट साथी हो, कि किस वेग्या सेल में किसका उप्योग किया जाता है क्या साथ गानकल में अलâu पर्योग किया जाता है चैनलuciones तो उसमें क्या-क्या प्रियोग किया जाता है उसमें साथियो प्रियोग किया जाता है लीथियम का प्रियोग किया जाता है किसका प्रियोग किया जाता है लीथियम का डी नंबर मेरा क्रेक्टर आंसर हो जाएगा ठीक है आगे देखिए next सवाल सवाल है साथियो निम्ल में कि खनीज से अतिस बाजी में हरा जाता, अतिस बाजी में हरा जाता है, कौन सा खनीज है साती हो, जो अतिस बाजी में हरा जाता है, तो वह खनीज है मेरे साती हो, बेरियम, कौन है, बेरियम, आगे देखी, नेक्स्ट, नेक्स्ट है, निमलिखित में से, कौन सा आमतोर पर किरिस मेकी में उप्योग किया जाने वाले उर्वरकों में पाये जाने वाला एक मुलभुत-पादप उसकत्तु है कौनसा है सातीयों तो हुआ है मेरा potassium de correct answer हो जाएगा आगे देख़े next सवाल आगे next सवाल है साथियों कि बारुद बनाने में निमलिकित में से किस एक का इस्तमाल किया था बारुद बनाने में साथियों पोटेसियम नाइटरिट का इस्तमाल किया जाता है ठीक है तो B मेरा जो है वो correct answer हो जाएगा आगे next सवाल है प्याज लासून में गंद किस तत्तो की उपस्तिती के कारण होता है तो उसमें पोटेसियम रहता है जिसके वज़े से उवा गंद उत्पन करता है ठीक है आगे next सवाल है सवाल है सवाल है सूस्क सेल ड्राय सेल में वी धुरुबक का कारी करता है वी धुरुबक का जो कारी करता है साथियो कौन करता है साथियो तो उसमें जो करता है कारी है मैगनीज ड्राय ऑक्साइड करता है सूस्क सेल के रूप में कौन कार करता है मैगनीज ठीक है देखिए आगे नेक्स्ट सवाल आगे नेक्स्ट है साथियो कि निमलिकित में से किन तत्वों में लवनों द्वारा अतिस बाजी में रंग प्राफ्थ होता है अतिस बाजी में जो रंग प्राफ्थ होता है कौन सा रंग प्राफ्थ होता है साथियो ये बताना है दियो धर्मी तत्तु का भड़े बंडार जो भार्द में पाए जाते हैं किसका पाए तो यह बताना ठीक है साथियो तो वह पाए जाता है थोरियम का C correct answer हो जाएगा आगे next सवाल है निवन में कौन cement का मुख्य संगटक है cement का मुख्य जो संगटक है साथियो कौन है तो चूना पत्थर जो है वो cement का मुख्य संगटक है B मेरा correct answer हो जाएगा आगे next सवाल है निवन में किस धातु को प्राप्त करने हे तू boxside अयस्क है कौन है साथियो तो aluminium जो है मेरा वो boxside अयस्क है D correct answer हो जाएगा आगे next सवाल है साथियो कि कलपकम के past breeder कलपकम के fast breeder test reactor में परियुक्त इंधन है परियुक्त इंधन जो है साथियो मेरा होँ है समरीद uranium D correct answer हो जाएगा आगे next सवाल है साथियो constant constant तांबे और dash की एक मिस्र धातू है मिस्र दातु जो है साथियो मेरा हुआ है निकेल कौन है निकेल ठीक है आगे देखेंगर सवाल ठीक है गहरा जामूनी योगीक पदार्थ जो antiseptic abum disinfantact की तरह उपयोग में होता है उपयोग होता है तो उपयोग जो होता है साथियो उसमें potassium permanent का उपयोग किया जाता है C में correct answer हो जाएगा ठीक है साथियो और यह पूछा गया भी PSC 2016 का सवाल है आगे देखी next, next है gun powder किस misran से बनता है gun का जो powder होता है साथियो वह किस misran से बनाया जाता है यह बताना है साथियो उसमें जो misran रहता है charcoal, sulfur एवं potassium nitrate के misran से बनाया जाता है gun का powder C मेरा correct answer हो जाएगा आगे देखी नेक्स्ट सवाल, next है साथियो निमलिकित धातू युगमों में से किस एक में क्रमस सबसे हलकी धातू उता था सबसे भारी धातू पाई जाती है सबसे हलकी और भारी धातू जो पाया जाता है साथियो मेरा lithium और osmium होता है, भी मेरा correct answer हो जाएगा आगे next सवाल, next है साथियो कि चीली सीरा किसका समानी नाम है चीली सीरा किसका समानी नाम है साथियो, वा नाम है मेरा sodium nitrate, भी correct answer हो जाएगा आगे next सवाल है, सुस्क सेल में नीवन में किनका विद्धुद अभघटयों के रूप में परियुक किया जाता है विद्धुद अभघटयों के रूप में जो परियुक किया जाता है साथियो, किसका किया जाता है तो मेरा हो जाएगा ammonium koloride और zinc koloride का किया जाता है साथियो एक correct answer हो जाएगा आगे देखिए next सवाल, next है साथियो कि समरिद uranium होता है समरिद uranium जो होता है मेरा साथियो, प्राकिर्तिक uranium जिसमें रेडियो धर्मी U-235 आइसो टॉप का घटक करित्रिम रूप से बढ़ा जा सकता है ठीक है, तो B मेरा correct answer हो जाएगा आगे next सवाल है, निमलिकित में से किस एक में रजत नहीं है एक में रजत नहीं है साथियो, रजत मेरा जर्मन सिल्वर में नहीं होता है ठीक है, B मेरा correct answer हो जाएगा आगे next है, निमलिकित में से कौन सा एक यदस पूस्प कहलाता है यसद पूस्प जो कहलाता है, कौन कहलाता है साथियो, मेरा zinc oxide कहलाता है C correct answer हो जाएगा आगे नेक्स्ट है sodium bicarbonate का समानी नाम है sodium bicarbonate का समानी नाम क्या है साथी हो तो वह है backing soda क्या है backing soda मेरा correct answer हो जाएगा आगे देखिए next सवाल next है साथी हो कि masala एक misran होता है जल बालू और जल बालू और क्या उसमें होता है साथी हो और उसमें जिपसम्ण होता है D मेरा correct answer हो जाएगा ठीक है? आगे देखिए next सवाल नेक्स्थ है फोटोग्राफी में निवन में कौन सा रसाइनिक योगी क्या है आता है फोटोग्राफी में रसाइनिक योगी क्या है साथ यो क्या किया जाता है यह बतना पड़ेगा ठीक है तो उसमें silver bromide का प्रियोग किया जाता है फोटोग्राफी में B मेरा correct answer हो जाएगा आगे next देखिए सवाल सवाल है साथियो विदुत्य तापी साधन के लिए तापी घटक बनाने के लिए जिस जिस मिस्र धातु का प्रियोग किया जाता है वह कौन सी है जिस मिस्र धातु का प्रियोग किया जाता है वह जो धातु है वह कौन सा धातु है यह बतना है next शारी हो जिंक सलुखेट का आम तोर पर पर्योंग किया जाता है तो कवक नासी के रूप में किया जाता है एक correct आंशर हो जाएगा आगे next है बरतन बनाने में परयुकत जर्मन सिल्वार एक एलाय है तो लिए जो भी मेरा correct साथियों कि मिस्र धातू है था बनेकर्ट में से कौन सी तंबा और जसता के मिस्र धातू है तो मेरा पीतल हो जाएगा बी क्रेक्ट आंसर साथियो आररवी 219 का पुछा गया सवाल है आगे देखिए next सवाल साथियो कि जर्मन सिल्बर में निमलिकित मेजे कौन सा सही नहीं है जर्मन जो सिल्बर होता है इसमें सही पुछा गया नहीं है सही जो नहीं है मेरा साथियो वह हो जाएगा सिल्बर क्या हो जाएगा सिल्बर सी नंबर मेरा क्रेक्ट आंसर हो जाएगा आगे next सवाल है पन्ना का रंग आम तोर पर होता है पन्ना का रंग आम तोर पर किस प्रकार होता है साथियो तो हरा होता है एक correct answer हो जाएगा आगे next सवाल है साथियो कि मानेक्य और नीलम किसके oxide है किसके oxide है साथियो वह है मेरा aluminium का D correct answer हो जाएगा आगे next सवाल है पुक राज पुक राज कलोरीन और aluminium का एक है, aluminium का एक क्या है साथियो, तो silicate है D correct answer हो जाएगा आगे नेक्स्ट है केलेवे राइट क्या है केलेवे राइट नामक खनीज युक्त एक टेलू राइट खनीज है बोला है सात्यों कि केलेवे राइट नामक खनीज डैस युक्त एक टेलू राइट खनीज है तो कौन सा खनीज है सात्यों वह हो जागा मेरा सोना सी नंबर मेरा correct response हो जाएगा आगे देखिए next सवाल next साथे हो कि खनीज कारवो टाइट क्या है? खनीज कारवो टाइट एक महादपूर्ण शुरोत है एक महादपूर्ण शुरोत किसका है साथी हो तो वह है मेरा यूरेनियम का किसका है uranium का आगे next सवाल next है साथियो किसे right किसे right निमलिखित में से किस खनीच का आयस्क है किस खनीच का आयस्क साथियो तो magnesium का आयस्क है एक correct answer हो जाएगा आगे next है लेड़ पैंसिल में लेड़ का परतिसत कितना होता है लेड़ पैंसिल में जो लेड़ का परतिसत होता है साथियो जीरो होता है एक correct answer हो जाएगा आगे नेक्स्ट है, पॉर्ट लेड, पॉर्ट लेड, सिमेंट के निर्मान में परियुक्त होने वाला कच्चा माल है, परियुक्त होने वाला कच्चा माल क्या है साथियों, तो मेरा चूना लाइम और सिलिका और एलुमीना, C मेरा correct answer हो जाएगा, आगे देखिये next सवाल, next है निमलकी धातुओं में सरवाधिक हिन चालक कौन सा है, सरवाधिक हिन चालक जो है साथियों कौन सा है, तो मेरा हो जाएगा, C सा हिन चालक है, B मेरा correct answer हो जाएगा, आगे next है, पॉर्ट लेड, सिमेंट में, जिपसम मिलाने में मदद होती है, जिपसम मिलाने में मदद मिलत तो किस परकार मदद मिलती है साथियो वह मिलता है सिमेंड को सिग्रत जमने से रोकने में C मेरा correct answer हो जाएगा आगे देखे नेक्स्ट साथियो कि सिमेंड बनाने के लिए किसके मिसरन को खूब तपत किया जाता है किसके mission को खुब तप्त किया जाता है साथियो तो चूना पत्थर और मृतिका को बहुत ज़्यादा तप्त किया जाता है साथियो और पूछा गया 2011 SSC का सवाल है ठीक है आगे देखिए next सवाल है बैकिंग सोडा के संबंद में निमलिकित में से कौन सा कथन सही नहीं है खाद डिबबों पर टीन की कोटिंग की जाती है जस्ता की नहीं क्योंकि साथियो इसमें जो होता है जस्ता टीन से अधिक अभिकिर्या सील होता है जिसके वज़े से इसका कोटिंग नहीं किया जाता है बी मेरा correct answer हो जाएगा आगे देखिए next सवाल गन मेटल समिस्तरन है गन मेटल समिस्तरन किसका है साथियो तो तामबा टीन एवं जीनक का है आगे देखिए next सवाल next है सोने को घोला जाता है सोने को घोला जा सकता है तो किस में घोला जा सकता है साथियो तो D हो जाएगा nitric acid तथा hydrochloric acid के मिस्रेन में सोने को घोला जा सकता है आगे देखे next सबाल next है निमलिकित में से किस खनीज में oxygen नहीं होता है किस खनीज में oxygen नहीं होता है साथियो तो cryolite में oxygen नहीं होता है C number मेरा correct answer हो जाएगा आगे देखिए next next है soda 4 धोने का soda किसका नाम है सवाल है साथियो soda 6 धोने का soda किसका नाम है किसका नाम है साथियो इसमें जो नाम होगा D number मेरा correct answer होएगा हाइडरेट सोडियम कार्बोनेट डी क्रेक्ट आंसर हो जाएगा आगे देखे नेक्स्ट सवाब नेक्स्ट साथियो निमलिकित में से कौन सी मिस्र धातू नहीं है मिस्र धातू जो नहीं है साथियो मेरा वो हो जाएगा तामबा मिस्र धातू नहीं है आगे देखे नेक्स्ट, नेक्स्ट है साथियो, निमलेकित में से किस रेडियो धर्मितत्व के भारत वर्स में बड़े भंडार पाये जाते हैं, बड़े भंडार कहां पाये जाते हैं साथियो, और किसका पाये जाते हैं, यह बताना है, बड़े भंडार जो पाये जाता है, खोरियम का पाए जाता है ठीक है सातियो बी मेरा correct answer हो जाय ay आगे नेक्स्ट है फ्यूज तार किसे से बनी होती है फ्यूज तार जो बनी होती है साथियो तीन सीसा के मिसरन से बनावता है भी मेरा correct answer हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ते है नेक्ष्ट सवाल की और आगे सवाल है साथियो निवीन में कौन साथ एक कैल्सियम कार्वोनेट लवन को प्रदर सित नहीं करता है लवन को प्रदर सीत नहीं करता है साथियो तो लाइम वाटर हो जाएगा यह correct answer आगे नेक्ष्ट है पोटेसियम की खोज किस ने की ए? पोटेसियम की खोज सातियों हमपरी डेवी ने क्या है? एक correct answer हो जाएगा. आगे next है पीतल में कौन सी धातू होती है? पीतल में जो धातू होता है सातियों उसमें होता है तामबा और जास्ता. ठीक है, आगे देखिए next, सवाल है, एक विद्धुत बल्ब में टंगस्टन तार के साथ, साथ, और्गन गैस क्यों पर्यूक्ट कियाती है, साथियो, क्योंकि उसमें जो होता है, बल्ब की आयू बढ़ाने के लिए और्गन गैस पर्यूक्ट किया जाता है, यह नम्मर जो है पानी में मिला कर बनाया जाता है, ठीक है, पेस्ट पर्यूक्ट किया जाता है, इस सफेद पदार्थ को क्या कहते हैं, उस सफेद पदार्थ को साथियो, प्लास्टर और पेरिस का जाता है, भी मेरा correct answer हो जाएगा, आगे next है, एलक्ट्रोनिक सरक्यूटों को जोडने के लि क्यों की साथियो, उसमें मुक्त एलक्ट्रोन होते हैं, जिसके वज़े सवा सुचालक होती है, ठीक है, आगे next है साथियो, मुक्त सोधुनों, क्या है साथियो, मुक्त सोधुनों, तथा तूट पेस्टों में निमलिकित में से कौन सा योगिक आम तोर पर पर परियोग किय जाता है कौन सा योगी आम तरपर परियोग किया जाता है साथियो उसमें सुहागा परियोग किया जाता है एक correct answer हो जाएगा आगे next है साथियो कि निमलिकित में से कौन सा कमरे के ताप पर द्रव रूप में है कौन है साथियो तो मेरा फ्रांसियम है सी correct answer हो जाएगा आगे द आगे देखे नेक्स्ट, नेक्स्ट है निमलिकित में से कौन कलोरोफिल का घटक नहीं है, कलोरोफिल का घटक नहीं है साथियो, वह है मेरा केलसियम कलोरोफिल का घटक नहीं है, आगे देखे नेक्स्ट सवाल, काच को गहरा, नीला, रंग किससे मिलता है, किससे मिलता है साथ तो वह मिलता है मेरा कोबाल्ट ऑक्साइड से. आगे देखिए next सबाइटी ओ, निमलिकित में से सरवत्तम उसमा सुचालक है, उसमा का सुचालक है सरवत्तम है मेरा साथियों, पारद कौन है? पारद, वी मेरा correct answer हो जाएगा. आगे next है, कौन सतत्व सबसे पहले कृत्रियम र विदुतन के फलज़रूप अंततक क्या बनता है, अंततक क्या बनता है साथियो, उसमें बनता है सीसा, क्या बनता है, सीसा बनता है, डी नंबर मेरा करेक्टर आंसर हो जाएगा, आगे नेक्स्ट है, पीतल किसकी मौझूदगी में निरंतन रहने से वायू में रंगहीन हो जा किसकी मजुद के कारण मानिक लाल रंग होता है साथियो, वह होता है मेरा कैलसियम ऑकसाइड के बजह से, ठीक है, आगे देखे साथियो, next सवाल, sorry साथियो, इसका जो आंसर होगा साथियो, इसका correct answer हो जागा मेरा chromium ऑकसाइड, sorry साथियो मिश्टेक हो गया, इसमें हो जागा chromium oxide ठीक है आगे बढ़ते है next सवाल के नेक्स्ट है कि कांच होता है कांच क्या होता है साथी हो कांच एक परकार का अतिसीती द्रव होता है ठीक है मेरा B correct answer होगा आगे देखे next सवाल है कांच के निर्मान में निमलिकित में से किसका परियोग कच्चे माल के रूप में नहीं किया जाता है कच्चे माल के रूप में साथी परियोग alumina का नहीं किया जाता है आगे next सवाल है उस धातू की पाचान करें जो प्रकिर्ती में अविसैला होता है अविसैला जो होता है साथी हो सोना होता है ठीक है आगे देखे next सवाल है पायरे एक्स काच को अधिक समर्थ बनाने में बनाने के लिए निवनिमे से क्या उत्तरदाई होता है क्या उत्तरदाई होता है साथियो इसमें जो उत्तरदाई होता है वो होता है बॉर्ड एक्स आगे बढ़ते है नेक्स्ट सवाल क्यों नेक्स्ट है कांच प्रवल प्लास्टिक बनाने के लिए किस परकार के कांच का परियोग किया जाता है साथियो उसमें जो परियोग किया जाता है रेशा कांच होता है कौन कांच जाता है रेशा कांच आगे देखे नेक्ष्ट सवाल है photo chromatic कांच में किसकी उपस्तिती के काला गहरा रंग होने का गुन्धर्म होता है कौन सा गुन्धर्म उसमें रहाता है साथियोर तो वह रहाता है रजत कोलो राइट क्या रहाता है रजत कोलो राइट डी क्रेक्ट आंसर हो जाएगा आगे नेक्स्ट है इनमे से कौन सी धातु का उपयोग विद्धुतार बनाने के लिए किया जाता है? उसमें उपयोग किया है तामबा क, भी मेरा correct answer हो जाएगा आगे नेक्स्ट है परकासिक यंतर बनाने के लिए निमने से किस परकास का काँच का परियोग किया है? तो उसमें साथियो कांच जो रहाता है, वो फिलट कांच रहाता है, साथियो उसमें कौन कांच रहाता है, फिलट कांच, भी मेरा correct answer हो जाएगा. next है magnesium फीते के जलने पर बनने वाला सफेद पाउडर क्या होता है बनने वाला क्या सफेद पाउडर होता है साथियो तो वह रहता है magnesium oxide B मेरा correct answer हो जाएगा आगे next है सवाल है साथियो आगे next है साथियो कि निमलिखित में से कौन सा तत्तु एक धातु नहीं है नहीं है साथियो मेरा P हो जाएगा correct होटेसियम ठीक है आगे दिखिये next सवाल सवाल है निमलिखित में से कौन सा योगी का उपयोग सुस्क रूप में किया जाता है किसका उपयोग किया जाता है साथियो उसमें जो उपयोग होता है केल्सियम oxide एक correct answer हो जाएगा आगे next है डायस का गलनांग बहुत ही निम्न होता है किसका गलनांग होता है साथ ही हो तो इसमें होता है G A D number जो है मेरा correct answer हो जाएगा आगे next सवाल है सवाल है परमानुए घड़ियों में एक time creeper time creeper के रूप में पर्युक्त होने वाला तत्व निम्निकित में से कौन सा है ताइम कीपर के रूप में पर्युक्त होने वाला जो तत्व है साथियों उसमें हो जाएगा मेरा cgm कौन होता है cgm होता है correct answer मेरा b हो जाएगा आगे next सवाल है निम्निकित में से जल अनुओ की व क्वा करता है मेरा दो correct answer भी हो जाएगा आगे next सवाल है आसा का धातू है आसा का धातू क्या है साथियों तो युरेंियम है ए nlt की सबाल है कि निव्न मे से किस धातू को चाकु द्वाराँ सब्सक्राणिस से कटा जा सकता है तो मेरा correct जो आंसर होगा वह हो जाएगा सोडियम चाकू से भी कड़ाया सकता है ठीक है आगे बढ़ते है next सवाल की हो आगे सवाल है साथियो निवन में कौन सी धातू उबहे धर्मी ओक्साइड बना सकता है उबहे धर्मी ओक्साइड जो बना सकता है सातियो वह बना सकता है मेरा AL को ना सकता है AL आगे देखिए next सवाल next है धातु oxide के रूप में होता है धातु oxide के स्वरूप में जो होता है वह किस परकार का होता है ठीक है सातियो वह होता है मेरा चारिये क्या होता है चारिये होता है correct answer जो होगा मेरे साथियो डी नंबर मेरा correct answer हो जाएगा आगे बढ़ते हैं next सबसे अधिक तन्य धातू है सबसे अधिक तन्य धातू गोल्डन है साथियो ये correct answer हो जाएगा आगे next है डिटर्जेंट पाउडर में कौन सा पर्मुकर हसायन मौजूद होता है कौन सा पर्मुकर हसायन जो मजबूत मौजूद होता है साथियो मेरा sodium carbonate D correct answer हो जाएगा आगे next है बेरियम नाइट्रेट का उपयोग signal प्रदीप्त और अति बाजी में किया जाता है जो चमकिले रंग का परकास उसरजित करता है साथियो हरे रंग C नमर मेरा correct answer हो जाएगा आगे next है निमल लखित में से कौन सा सुलेमित नहीं है इसमें सुलेमित मतलब साथियो एक दूसरे से match नहीं कर रहा है ठीक है यह बताना है एक दूसरे से match नहीं कर रहा है साथियो मेरा A नमर जाए वो correct answer हो जाएगा आगे बढ़ते है next सबाल की ओर next है धात्वों में और उनके अयोसकों के संभार में कौन सा यूग्म सही नहीं है यह बताना है सही मेरा साथियो correct जो answer होगा C हो जाएगा ठीक है आगे बढ़ते है next सबाल की ओर next है निमलेकित में से कौन सा धोषन सोढड़ का उप्योग नहीं है सातियो मेरा A नमर और correct answer हो जाएगा आगे देखें next सबाल next तूट पेस्त बनाने में निमन में किसका उप्योग नहीं किया जाता है तूट पेस बनाने में तूट पेस बनाने में सातियो बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, next है, sodium hydrogen carbonate का उपयोग किया जाता है, sodium hydrogen carbonate का उपयोग किसमे किया जाता है साथी हो, तो soda acid अगनासक के रूप में उपयोग किया जाता है, आगे next है, cryο-mide नामक खनीज का वैग्यानिक नाम, निमलिखित में से कौन सा है, कौन सा वैग्यानिक नाम है साथी हो, तो मेरा decract answer हो जाएगा, iron chromium oxide, decract answer हो जाएगा, आगे next है, निमलिकीत में से कौन寸ा, तद बैकिंग सोडा का घटक नहीं है बैकिंग सोडा का घटक नहीं है साथियो मेरा B हो जाएगा साथियो केलसियम, B personality answer हो जाएगा ठीख है, आगे देखें next सवाल next साथियो, कि निमलिकीत में से कौन सा कथन गलत है यह बताना है, गलत कथन जो है मेरा साथियो, सी हो जाएगा, सी सा और पारा, उसमा के सर्वस्रेश्ट सूचालक है, ठीक है, साथियो, ससी दोयर 20 का पूछा गया सवाल है, ठीक है, ध्यान में रखेगा बहुत ही important सवाल है, आगे देखे साथियो, next सवाल, सवाल है साथियो, क में कि एक दूसरे से कौन मैच कर रहा है, ठीक है, एक दूसरे जो मैच कर रहा है साथियो, इसका जो correct answer होगा, मेरा A हो जाएगा, A हो जाएगा, A 5 से मैच कर रहा है, बुझा, A 5 से हो जाएगा, B मेरा 3 से मैच कर रहा है साथियो, तो 3 से हो जाएगा, और C मेरा 2 से मैच कर 2 हो जबाए गुए ऑर मेरा खाने का Soda NaCO31 से मैच कर रहा है आगे बलते हैं सभाली और से नेक्स इसमें वही सवाल है साथ हुए एक दूसरे से मैच करना है ठीक है और समय मैच करने पार गुपर तुन साथ मैचel मुर्शने के साथ उसको C है मेरा 1 से match हो जाएगा, ठीक है, और D जो है मेरा साथियो, वह 2 से match हो जाएगा, आगे बढ़ते हैं फिर next सवाल क्यों, next साथियो, वही है एक दूसरे से match करना है, तो इसका जो correct answer होगा साथियो, correct answer मेरा B हो जाएगा, ठीक है, साथियो आपको एक दूसरे से match करके आपको comment section में बताना है ठीक है आगे बढ़ते है next सवाल की ओर आगे next जो भी है साथियो यह अभी एक प्रकार से match करने वाला ही है ठीक है लगदार साथियो 5 से 6 सवाल यह match करने वाला रहेगा और एक जाम में एक सवाल आपको पुछा ही जाएगा match करने वाला एक दूसरे से तो इसका correct answer मेरा A हो जाएगा ठीक है आगे देखे next साथि वही सवाल है एक दूसरे से match करना है तो इसका जो भी correct जो answer होगा साथियो मेरा C नमर correct answer हो जाएगा आगे बढ़ते next सवाल की ओर आगे next सवाल है कितने oxygen परवानों मौजुद होते हैं साथियों तो 4 होते हैं correct answer हो जाएगा ठीक है साथियों हम लोग धातु एवं उनके योगिक पढ़ गए थे total 300 सवाल साथियों नहीं 323 सवाल था ठीक है तो part wise साथियों आपको divide करके मैंने total सवाल complete कर दिया ठीक है आपने वीडियो से अंतक देखा part wise टोटल का total वीडियो देखा ठीक है और साथिस साथ आप telegram में जूर जाएगा पीडिया आपको telegram में मिल जाएगा कल फिर मेंगे next chapter में तब तक लिए